Finally RTI waiting list वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। जिन भी बच्चों का नाम आरटीई की waiting list में है, अब उनके एडमिशन क्लियर हो सकती है। जी हाँ, आरटीई की लेटेस्ट अपडेट से ये पता चला है कि आरटीई की टोटल जितने भी सीटें थी उनमें से सिर्फ 80% सीट कंफर्म हुई है। इसका सीधा सीधा ये मतलब होता है कि जिन भी बच्चों का नाम waiting list में है, अब उनकी waiting list clear हो जाएगी। Hello everyone, welcome back to my channel parenting and education. और आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि कैसे आपको पता चलेगा कि आपके बेटे का लिस्ट waiting list में कंफर्म होगा कि नहीं। उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए, इससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। चलो तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस साल आरटीई का lottery का result 4 अप्रैल को ही आउट हो चुका था और उसके बाद एडमिशन की प्रोसेस शुरू हो गई थी। एडमिशन की फर्स्ट स्टेप ये थी कि आपको पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना था और इस बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत लोगों का रिजेक्ट हो गया है। और इस बार क्या हुआ है, बहुत लोगों का डॉक्यूमेंट रिजेक्ट हुआ है, इसलिए बहुत ही सीट खाली रह चुकी है। अब वो खाली सीट को हमें waiting list से भरनी होगी और इसीलिए जो भी बच्चों का नाम waiting list में है उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि उनकी अभी एडमिशन क्लियर होगी। जिन भी बच्चों का नाम waiting list में है, बस उनके पेरेंट को यही रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो फटाफट से आप डॉक्यूमेंट को रेडी कीजिए और कल जाके आपको सारे डॉक्यूमेंट को सबमिट करना है। और फिर उसके बाद 21 को फर्स्ट waiting list clear हो जाएगी। और अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में टोटल आरटीई की सीट थी one lakh fifteen thousand four hundred and forty six, उनमें से सिर्फ एटीन परसेंट, एटीन परसेंट ही सिर्फ कंफर्म हुई है। इसका मतलब है महाराष्ट्र में बहुत से बच्चों की जो waiting list में है उनके एडमिशन क्लियर हो जाएगी। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि आपके बच्चे का नाम waiting list में कौन से नंबर पर आया है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम waiting list चेक कर लेंगे। यहाँ पर मैंने गूगल क्रोम को ओपन किया है। यहाँ पर आप डायरेक्ट टाइप, टाइप कीजिए RTE waiting list 22-23। उसके बाद आपके सामने ऐसे कुछ पोर्टल ओपन हो जाएंगे, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर वो आपको पूछेंगे कि आपको district wise waiting list open करना है क्या। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और डिस्ट्रिक्ट वाइज आप जो भी डिस्ट्रिक्ट में आते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको पहले आपकी waiting list ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि आप एक स्कूल की मीन्स डिस्ट्रिक्ट वाइज, तो मैंने यहाँ पे पुणे ओपन किया है, तो पुणे के जितने भी स्कूल की waiting list है तो यहाँ पर आपको दिख जाएगी। तो अभी आप देख सकते हैं कि आपके बच्चे का waiting list में कौन से नंबर पर है। और अभी तो ये पॉसिबिलिटी है कि सारे वेटिंग के सारे बच्चों का एडमिशन क्लियर हो जाएगी। चलो तो अभी हम बात करेंगे कि महाराष्ट्र में टोटल कितनी डिस्ट्रिक्ट है और हर डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीट कंफर्म है और कितनी सीट अभी भी वैकेंट है। तो सबसे पहले अगर हम पुणे डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो पुणे डिस्ट्रिक्ट में आरटीई की टोटल सीट थी 15,126, उसमें से 2,873 कंफर्म हो चुकी है और अभी भी 12,251 सीट भरने बाकी है। तो पुणे डिस्ट्रिक्ट के बच्चों के लिए बहुत खुशखबरी है कि अभी भी इतनी सीट बाकी है, तो आपके बच्चों का कंफर्म हो जाएगा।
मुंबई की RTE की टोटल सीट थी 5281, उसमें से सिर्फ 935 के कंफर्म हुई है, मीन्स अभी भी 4346 भरने बाकी है। ठाणे में टोटल 12,267 सीट है, उसमें से कंफर्म 2582 है और अभी भी 9682 सीट भरने बाकी है। रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में टोटल 4463 सीट थी, उसमें से 409 कंफर्म हो चुके हैं और अभी भी 4054 सीटें भरने बाकी है। उसके बाद रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो टोटल सीट थी 914 सीट थी, उसमें से 35 के कंफर्म हो गई है और अभी भी 879 कंफर्म सीट भरने बाकी है। उसके बाद सातारा डिस्ट्रिक्ट में टोटल सातारा डिस्ट्रिक्ट में 1931 सीट टोटल सीट थी, उसमें से 672 कंफर्म है और अभी भी 1259 सीट भरने बाकी है। अहमदनगर में टोटल 3058 सीट थी, उसमें से 507 कंफर्म है और अभी भी 2551 सीटें भरने बाकी है। उसके बाद अकोला डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो टोटल 1995 सीट है, उसमें से 588 कंफर्म है और अभी भी 101407 बाकी है, अभी भी 1407 सीटें भरने बाकी है। अमरावती डिस्ट्रिक्ट में टोटल 2255 सीट है, उसमें से 37, उसमें से 370 सीट कंफर्म है और अभी भी 1885 सीटें भरनी बाकी है। औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पे 4301 सीट कंफर्म है, टोटल सीट है 4301, उसमें से 450 सीट कंफर्म है और 3846 भरने सीटें भरने बाकी है। अगर भंडारा डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पर 768 टोटल सीट थी, उसमें से 219 कंफर्म है और 548 भरने बाकी है। अगर बीड डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पर 1908 टोटल सीट है, उसमें से 224 ही कंफर्म हुई है और अभी भी 1684 भरने बाकी है। अगर बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पर टोटल सीट थी 2269 और यहाँ पर 314 ही कंफर्म हुई है और अभी भी 1095 सीटें भरनी बाकी है। अगर चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पर 1506 टोटल सीट थी, उसमें से 279 कंफर्म हुई है और 1227 भरने बाकी है। अगर धुले डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पर 1174 टोटल सीट थी, उसमें से 105 कंफर्म हुई है और उसमें से सिर्फ 5 ही सीट कंफर्म हुई है और 106 अभी भरने बाकी है। अगर गढ़चिरौली गढ़चिरौली डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो वहाँ पर टोटल 413 सीट है, उसमें से 03 ही कंफर्म हुई है और 410 बाकी है। गोंदिया डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पे 813 टोटल सीट है, उसमें से 243 ही कंफर्म हुई है, 570 भरने बाकी है। हिंगोली डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पे 564 टोटल सीट में से 77 ही फिर ही है, उसके बाद 486 भरने बाकी है। अगर जलगांव डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 3147 में से 63, 63 सीट ही कंफर्म हुई है, 2732 भरने बाकी है। अगर कोल्हापुर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 3314 में से 322 और 2992 भरने बाकी है। लातूर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 1735 में से 42 कंफर्म है, 1693 कंफर्म होने बाकी है। अगर नागपुर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पर 6186 भर, टोटल सीट में से 447 भरी है और 5739 भरने बाकी है। अगर नांदेड़ डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 2290 में से 35 सीट कंफर्म हुई है, 2250 भरने बाकी है। अगर नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो टोटल 334 सीटों में से 22 सीट ही कंफर्म हुई है, 312 भरने बाकी है। अगर नासिक डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 4927 में से 604 ही कंफर्म हुई है, 4323 भरने बाकी है। अगर परभणी जिले से बात करें तो 1067 सीटों में से 33 सीट कंफर्म हुई है, 1034 भरने बाकी है। पालघर डिस्ट्रिक्ट में टोटल 4853 में से 480 480 ही कंफर्म हुई है, 4383 भरने बाकी है। अगर सांगली से बात करें तो 1945 में से 143 कंफर्म हुई है, 1802 कंफर्म होने बाकी है। अगर सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 293 में से ओनली 19 सिटी कंफर्म है, 274 भरने बाकी है। सोलापुर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 2222 में से 152 कंफर्म हुई है, 2071 भरने बाकी है। अगर वर्धा डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 1115 में से 360 ही कंफर्म हुई है, इसके बाद 755 755 सीटें भरनी बाकी है। वाशिम डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 722 में से 75 सीटें कंफर्म हुई है, 647 करने बाकी है। और यवतमाल डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 1970 में से 340 ही कंफर्म है, 1630 भरने बाकी है। सो फ्रेंड्स, अभी आपको पता चल गया है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में से कितने कंफर्म सीट है और कितने वेटिंग बाकी है। तो इससे आप अंदाज लगा सकते हो कि आपके बच्चे का waiting list clear होगा कि नहीं। और अभी भी उन पेरेंट को रिक्वेस्ट है कि अभी आपके पास कोई अगर डॉक्यूमेंट नहीं है तो फटाफट जाके आप डॉक्यूमेंट जनरली से बनवा कर अपने बच्चों के एडमिशन के लिए वो फॉर्म सबमिट कर दीजिए। उम्मीद करती हूँ कि मेरा आज का वीडियो आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल लगा है। अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। Bye, take care.